Well, it's a big question that की करियर पेंटिंग के अंदर करियर कैसा रहेगा बहुत difficult भी नहीं होता है, बहुत easy भी नहीं होता है मैं यह कहूंगी और आपको इसमें बाजा लेने की ज़रूरत है enjoy करने की ज़रूरत है, टेंशन लेने की बजाए है टेंशन सबकी लाइब में होती है, I know financial problems होती है तब ही इंसान कमाने को सोचता है और कमाना चाहिए भी बट मुझे इससा लगता है कि आर्ट में आपको पहले तो अपने आपको थोड़ा सा शांत करना जरूरी है आपको enjoy करना चाहिए, अपने art piece को अगर आप enjoy नहीं कर रहे हो तो tension के ही काम कर रहे हो, कि मुझे पैसा कमाना इसलिए मैं काम कर रहा हूँ तो वो कहीं भी नहीं आपको ले जाएगा है ना So you have to keep your mind stable, you have to feel happy, you have to give 100% to your work and you have to explore also, आप चितना explore करोगे, दूसरों का work भी देखोगे, आपको exhibition भी करनी होगी, आपको social marketing भी करनी होगी आपको learning भी करनी होगी, आपको सिर्फ काम नहीं करना है, आपको learning भी करनी है आप अपने आप से भी learn कर सकते हो, वह सारे artists होते है, self-taught artists होते है बट मुझे से लगता है कि वह काफी हैं तक सही रहता है, कि आप अपने आप से सीखते हो बट जब आप दूसरों से सीखते हो ना, तो आपको अपनी गलतियों का एहसास होता है ठीक है, कि आप कहां पर lag कर रहेते हैं, और कई बार ऐसा होता भी है कि हम गलतियों करती रहते हैं तो इस बेटा कि आप चीजों को करके तो सीख रहे हैं, आप दूसरों से भी सीखें, दूसरे आर्टिस्स से भी सीखें